Hello friends, welcome to our channel foodies recipes. आज का हमारा वीडियो बहुत ही मसालेदार होने वाला है क्योंकि हम बनाने वाले हैं vegetable masala idli. तो चलिए आपका समय और ना बिगाड़ते हुए बनाना शुरू करते हैं सबकी favourite vegetable masala idli. Veg masala idli बनाने के लिए हमने यहाँ ली है बारीक कटी शिमला मिर्च, बारीक कटा प्याज, बारीक कटा टमाटर, हरा धनिया, सोडा, नमक स्वादानुसार और लाल मिर्च पाउडर। इसके साथ मैंने यहाँ ली है एक कप बारीक सूजी, आप मोटी सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं, और दो कप दही। दही आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिलाकर आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि दही और सूजी मिक्स होके थोड़ी सी फर्मेंट हो जाए। और सूजी जब फूल जाएगी तब हम इसमें सब्जियां डाल के इसकी इडली बना देंगे। ये देखिए, सूजी और दही अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए रख देंगे। सूजी और दही के फूलने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी प्याज, बारीक कटा टमाटर, बारीक कटी शिमला मिर्च, हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वादानुसार, लाल मिर्च पाउडर। मसाले आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। आप चाहें तो इस इडली में अपने पसंद के हिसाब से दूसरी सब्जियां भी डाल सकते हैं, जैसे कि अमेरिकन कॉर्न, बीन्स या पालक को भी आप बारीक काट कर इसमें डाल सकते हैं। सारी सब्जियां दही और सूजी में अच्छे से मिक्स होने के बाद फिर हम इसमें सोडा डाल देंगे और राई का तड़का लगा देंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून सोडा डाल देंगे। अगर आप चाहें तो सोडा की जगह इनो का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हम इसे तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए पैन में दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और तेल के गर्म होते ही इसमें हम दो टीस्पून राई डाल देंगे। राई अच्छे से फूटने लगे तब हम ये तड़का इडली वाले बैटर में डाल के इसे अच्छे से मिला देंगे। बेकिंग सोडा या इनो डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं फेंटना है, तुरंत स्टीम करना है। स्टीम करने के लिए इडली मोल्ड को हम तेल से ग्रीस कर लेंगे। तेल से ग्रीस करने के बाद इडली बैटर को हमें सेवेंटी टू एटी परसेंट भरना है, हमें इसे पूरा नहीं भरना है क्योंकि इडली स्टीम होने के बाद अच्छे से फूल जाती है। आपने नोटिस किया होगा मैंने इस बैटर में थोड़ा भी पानी का यूज़ नहीं किया है क्योंकि दही और सब्जी में जो थोड़ा पानी होता है उसी से सूजी सॉफ्ट हो जाती है। मैंने यहाँ इडली पॉट में पहले से ही पानी गर्म कर लिया है और एक इडली ट्रे रख दी है। अब हम दूसरी ट्रे भी रख देंगे और इसे दस से पंद्रह मिनट तक ढक कर पकाएंगे।
बारह से पंद्रह मिनट होने के बाद ये देखिए इडली बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गई है। अब हम इसे गैस से हटाकर थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल foodiesRecipes पे नए आए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लीजिए और बेल का आइकन दबा के ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। पाँच से दस मिनट के बाद इडली को हम चम्मच या बटर स्पून की सहायता से निकाल देंगे। इडली जब गर्म हो तब उसे ना निकालें, नहीं तो इडली टूट सकती है। तो फ्रेंड्स, हमारी वेज मसाला इडली बनके तैयार है। मैं आपको इसे बीच में से तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छे से स्टीम हो गई है। आप इस इडली को नारियल की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। नारियल की चटनी के लिंक मैंने आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो आप ज़रूर से इस वेज मसाला इडली को बनाएं और मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।